गर्मी आ दिखाने के आउस्षिक्ता नहीं है गर्मी मत दिखाएए यहां पर इसलिए बोला जा रहा है इस सदन है सदन की मर्यादा का पालन करिए और पालन करना सीखिए मुख्य मंत्री योगी आदितिनात के इस बयान के बाद समाजवादे पार्टी और बीजीपी के बीच सियासी बयान बाजी का दौट जारी हो गया है सपा सदन के अंदर और बाहर सरकार पर हमलावर हो गई है सीएम योगी के लाल टोपी पर तंज कसने के बाद अब सपा ने भी पलटवार किया है पार्टी ने कहा है कि समाजवादियों को सदन में धंकी देने वाले सत्ता दीशों का समय आने पर जनता इनका इलाज करेगी दरासल यह मामला उस वक्त गरमाया जब विदान परिश्रद में सीएम योगी के भाषड के दोरान सपा के MLC नराज होकर उनके कैई शब्दों पर आपत्ती जताने लगे इस पर सियम योगी अधितनात ने कहा कि सपा के लोग ज़्यादा गरमी न दिखाएं जो जिस भाषड को समझता है उसे उसी भाषड में समझाया जाता है ये गरमी याँ दिखाने क्या उससेकता नहीं है गरमी मत दिखाएं यहाँ पर आइसी लिए बोला जारा है इस सदन है सदन की मर्यादा का पालन करिए और पालन करना सीखिए बैठी है बैठी रटब जी बैठी है बानी नेता विरोधी जार अपने सदन को सामान्य सदन के सिस्टाचार को भी सीखिए बैठ जाईए आप इसलिए आप बैठ जाईए इसको लेकर अब सपा ने ट्वीट कर सीम योगी पनिशाना साधा है सपा ने कहा कि सदन पर सपा एमल्सी के परशनों से डर कर सदन छोड़ कर भागे सीम योगी किसानों, नौजवानों, महिलाओ, पिछडों, दलीतों और अल्प संख्यों की अवाज बलंद करने पर समाज वादियों को सदन में धमकी देने वाले सता धीशों का समय आने पर जनता उनका इलाज करेगी लोकतंत की हत्यारी बीजेपी सरकार के दिन बचें हैं चार बता दे कि इस से पहले सीम योगी ने विधान सबाह में भी सपा पर निशाना साधा था उन्होंने सपा की लाल टोपी पर तंच कस्ते हुए एक वाक्या सुनाया जिसके बाद सपा मुखिया अकलेश यादव समेथ कैई नेताओं ने उनके इस बयान पर आपती जिताई अकलेश यादव ने सोशल मीडिया पर अपनी प्रोफाइल फोटो भी लाल टोपी में लगा ली उन्होंने कहा कि आखिर बीजेपी वालों को लाल टोपी से डर क्यों लगता है अब देखना ये होगा किस मामले में और कितनी ताजनिती सामने आती है कितना मसाला आप लोगों के सामने आता है ऐसी वीडियो देखने के लिए आप देखते रहे यूपी तक धन्यवाद